Hello students, today I will teach you use of A N. कल हमने आपको a use of A N सिखाया था और आज भी यही कराएंगे, use of A N. Okay, तो वॉवल्स कौन कौन से होते हैं और कितने होते हैं वॉवल्स? वॉवल्स होते हैं फाइव। कौन कौन से होते हैं बेटा? ए, ई, आई, ओ और यू। ये आप बहुत अच्छे से लर्न कर लीजिए। जब भी ए ई आई ओ यू आएगा तो क्या लगेगा? A N. हम लोग स्पेलिंग में आगे से फर्स्ट लेटर चेक करते हैं, एम। ठीक है, अब इसमें देखिए आप, एम है नहीं है ना, तो क्या हो गया? ये कॉन्सोनेंट है, तो हम क्या लगाएंगे यहां पर? ए। क्या लगाएंगे? ए। ओके, और देखिए ए एन टी आंट। अब आंट का फर्स्ट लेटर आप देखिए, ये आ रहा है ना, तो क्या लगेगा? ये क्या हो गया? वॉवेल्स। तो हम यहां क्या लगाएंगे? ए एन। देखिए, ओके। अब नेक्स्ट है egg, E double G egg. अब फर्स्ट लेटर चेक करिए, वॉवेल्स कौन कौन से थे? ए ई, ई आ गया ना, देखिए, तो क्या आएगा यहां पर? ए और एन, एन। ओके, अब ये देखिए काइट, काइट का के, okay, A E I O U. अब ये वॉवल्स तो है नहीं, तो ये क्या हुआ? कॉन्सोनेंट। कॉन्सोनेंट्स में हम क्या लगाते हैं हमेशा? ए। ओके, अब देखिए नेस्ट, नेस्ट है N E S T nest. Nest का फर्स्ट लेटर देखिए, वॉवल्स चेक करिए, ए ई आई ओ यू नहीं है, एन है, तो क्या होगा? ये कॉन्सोनेंट, तो यहां क्या आएगा? ए। ओके, अब है बेटा देखो आउल, आउल का ओ फर्स्ट लेटर चेक करो, वॉवल्स में ओ आता है, आता है, अगर आप काउंट करेंगे देखेंगे तो ए ई आई ओ, देखो आ रहा है ना ओ, तो अब हम क्या लगाएंगे? ए एन, क्योंकि ये क्या है? वॉवेल्स। क्या है बेटा? वॉवेल्स। अब देखिए डक, डक का D, D you see K duck, duck में हम लोग क्या लगाएंगे? ए, क्योंकि ये है कॉन्सोनेंट, वॉवेल्स नहीं है। बी चेक करिए, बी आ रहा है? नहीं है बैल में, तो फिर क्या आएगा? ये है कॉन्सोनेंट। कॉन्सोनेंट में हम लोग क्या यूज करते हैं? ए। अब देखिए fish, F I S H fish, fish में अब एफ तो वॉवेल्स नहीं है ना, तो हम क्या लगाएंगे? कॉन्सोनेंट में ए।
अब देखिए हॉर्स, हॉर्स का देखिए आप एच देख रहे हैं, H O R S E horse. Horse में आप लोग क्या लगाएंगे, वॉवल्स है या कॉन्सोनेंट? कॉन्सोनेंट है ना, क्योंकि vowels A E I O U होता है और ये है एच, ठीक है ना, तो इसलिए हम क्या लगाएंगे, ए, क्योंकि ये कॉन्सोनेंट है। वॉवल्स में तो ए एन लगाते हैं और कॉन्सोनेंट में ए लगाते हैं। समझ में आ रहा है आप लोगों को? और बेटा आप लोगों को ये पेपर सी डब्ल्यू में करना है वर्क, ओके, और ये वाला वर्क आपका होमवर्क है, अच्छे से समझ कर करिए, okay, neat and clean work, okay, thank you.